और मेरे चटोरों कैसे हो आप? आज की वीडियो में हम लोग बनाएंगे शेजवान सॉस और शेजवान चटनी घर में। बहुत बार हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार भाई ये सॉस क्या है और चटनी क्या है। चटनी जो है वो तो भाई हम लोग के लिए बनी है, मतलब हम हिंदुस्तानी लोगों के लिए बनी है, और जो सॉस है वो एक ओरिएंटल सॉस होती है जो थोड़ी खट्टी और स्पाइसी होती है, और जो चटनी होती है वो थोड़ी सी मीठी और फ्लेवरफुल होती है। बहुत अलग है दोनों रेसिपीज़ दोस्तों। आज के वीडियो में दोनों बनाते हैं घर पर, शेजवान सॉस भी शेजवान चटनी भी। आपको बिल्कुल मज़ा आ जाएगा दोनों से। और हाँ दोस्तों, एक बार बनाएंगे तो आराम से चलेगी एक दो तीन चार महीने के लिए फ्रिज में, तो आपको बारी बार bottle खरीद कर लानी नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग बनाएंगे शेजवान की चटनी। ये थोड़ी सी मीठी होती है और जिंजर का फ्लेवर मतलब अदरक का फ्लेवर अच्छा रहता है इसमें। उसके लिए हम लोग है ना लहसुन लेंगे सबसे पहले, बिना लहसुन के तो बनेगी नहीं चटनी। मैंने यहाँ पर है ना एक और एक चौथाई कप लहसुन छील कर लिया है, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए आपको दोस्तों। इसको मैं एक छोटे से चॉपर में डालकर खींच खींच कर महीन काट लूँगा। आप चाहो तो चाकू से भी काट सकते हो या फिर मिक्सी में भी चला सकते हो। काटने के बाद आप लहसुन को देखिए एक कप हो चुका है। आपको ये रेसिपी में एक कप लहसुन चाहिए। एक कप लहसुन काटने के बाद हम लोग क्या करेंगे, लाल मिर्च को तैयार कर लेंगे। ये रेसिपी में आपको ज़्यादा कलर वाली कम स्पाइसी वाली लाल मिर्च इस्तेमाल करनी है, जैसे कि कश्मीरी या फिर बेड़गी। मैं आज कश्मीरी इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास अवेलेबल है अभी, बहुत बार मेरे पास भी नहीं रहती है। आप चाहो तो है ना नॉर्मल वाली लाल मिर्च भी इस्तेमाल कर सकते हो, बस उसके बीज निकाल लीजिएगा। मतलब सूखी लाल मिर्च को बीज से कट कर कर उसका सारा बीज निकाल दीजिए। उसके बाद सेम प्रोसेस है। अभी हम लोग को इनको है ना नरम और पिलपिला <laughs> करना है। उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक पतीले में डालकर इसके ऊपर एक लीटर उबलता हुआ पानी डालकर ढक देंगे। बीस मिनट तक अगर आप इसको ऐसे रखोगे तो जो लाल मिर्च है वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी। दूसरा तरीका भी आपको बताता हूँ, अगर आपको ये नहीं करना हो तो आप क्या कर सकते हो, एक प्रेशर कुकर गर्म करिए और कुकर के अंदर आप डाल दीजिए आपकी लाल मिर्च। उसी के साथ में है ना पाँच सौ एम एल जितना पानी डाल दीजिए, ढककर एक सीटी ले आइए हाई फ्लेम पर। एक सीटी आने के बाद आप फ्लेम को लो कर कर दो मिनट के लिए सिमर रहने दीजिएगा। उसके बाद आप क्या कर सकते हो, इसको आराम से ठंडा होने दीजिएगा। लेकिन अगर आप कुकर में बना रहे हो तो भाई ध्यान रखिएगा, इसके कुकर की जो सीटी निकलेगी ना उसमें थोड़ी सी धांस रहेगी मिर्ची की, तो चिमनी चला कर रखिएगा या फिर वेंटिलेशन पंखा ऑन कर दीजिएगा। जब ये ठंडा हो जाता है तब हम लोग रेसिपी स्टार्ट करेंगे। तो मैं अभी क्या कर रहा हूँ, अपनी जो भिजाई हुई मिर्ची है ना वही यूज़ करता हूँ। तो हम लोग शेजवान चटनी बना रहे हैं, उसके लिए हम लोग इसको मिक्सी के जार में डाल देंगे। जैसे मैंने कहा था मैं कश्मीरी यूज़ कर रहा हूँ तो मैं उसके बीज नहीं निकाल रहा हूँ। इसी के साथ में हम लोग क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे आइस क्यूब, क्योंकि जो लाल मिर्च है ना अभी वो बहुत ज़्यादा गर्म है, मतलब उबलते पानी में डाली थी ना, तो मिक्सी में भाप नहीं बननी चाहिए, उसी रीज़न की वजह से मैं इसमें आइस क्यूब डाल रहा हूँ।
आप चाहो तो फ्रिज का पानी भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब हम लोग क्या करेंगे, इसका ढक्कन लगाकर इसका एक दरदरा पेस्ट बना लेंगे। आपको बिल्कुल भी महीन नहीं बनाना है, महीन बना दोगे आप तो उसका टेक्सचर ख़राब हो जाएगा। तो दरदरा रखना है आपको, उसमें बीज भी दिखने चाहिए और मिर्ची के दाने भी दिखने चाहिए, बिल्कुल ऐसे। ये रेडी है दोस्तों। अब हम लोग क्या करते हैं, अपनी सॉस पकाना स्टार्ट करते हैं। आप कोई भी एक बड़ी सारी कढ़ाई इस्तेमाल कर सकते हो। मैंने एक है ना ढाई लीटर की कढ़ाई गरम करी है और इसमें मैं डाल रहा हूँ तेल। ये जो सॉस होती है या फिर कोई भी लाल मिर्च की चटनी होती है ना, उसमें बहुत ज़्यादा तेल डालना ज़रूरी है। स्पेशली ये जो सॉस है आप इसको बहुत टाइम तक रख पाओगे, तेल बचा कर रखेगा। मैंने यहाँ पर है ना एक सौ बीस एम एल के आसपास तेल इस्तेमाल करा है, जो होता है आधा कटोरी। रिफाइंड तेल है दोस्तों, आप चाहो तो तिल का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हो। ज़्यादा गर्म नहीं करना है तेल को, हल्का सा गर्म होने के बाद हम लोग इसमें डाल देंगे लहसुन जो हम लोग ने काटा था, एक कप काटा था ना, सारा डाल देंगे। तो दोस्तों लहसुन जो है वो हम लोग ने डाल दिया है, इसको मैं एक बार मिक्स कर देता हूँ। उसके बाद हम लोग इसमें डाल देंगे अदरक। जो मैंने कहा था ना इसमें अदरक का अच्छा फ्लेवर रहना चाहिए, उसके लिए मैंने यहाँ पर है ना साढ़े चार इंच की अदरक इस्तेमाल करी है, जो काटने के बाद लगभग ये आप देख सकते हो दो चम्मच के आसपास होती है। इसी के साथ में हम लोग इसमें डाल देंगे धनिया की डंडी, मतलब जो हरा धनिया फ्रेश होता है ना, उसके आपको पत्ते नहीं काटने, सिर्फ डंडियाँ काटनी है। डंडियाँ मैंने काट कर इसमें डाल दी है। अब मैं इसको क्या कर रहा हूँ, अच्छी तरह मिक्स कर दूंगा, लेकिन ध्यान रखिएगा आपको लहसुन को ज़्यादा नहीं पकाना है, वो गोल्डन भी नहीं होना चाहिए। इसका कच्चा फ्लेवर हम लोग को चाहिए ये रेसिपी में। तो हल्का सा एक मिनट तक पकाने के बाद हम लोग इसमें डाल देंगे हम लोग की लाल मिर्च का पेस्ट। अब ये जो पेस्ट है ना, इसको पकाना ज़रूरी है और लहसुन को भी मिलाना ज़रूरी है, तो इसको आप कंटिन्यू चलाते हुए चार से पाँच मिनट के लिए पकाइए। चार से पाँच मिनट पकाने के बाद हम लोग इसमें डाल देंगे सिरका या फिर सिट्रिक एसिड। अगर आपके पास सिरका अवेलेबल हो तो वो यूज़ कर लीजिए, या फिर नींबू का फूल मिलता है या फिर सिट्रिक एसिड मिलता है ना, वो डाल दीजिएगा इसमें। मैंने यहाँ पर एक चम्मच नींबू सत इस्तेमाल करा है, मतलब सिट्रिक एसिड इस्तेमाल करा है। इसी के साथ में मैं इसमें तीन बड़े चम्मच चीनी भी डाल दूंगा और एक बड़ा चम्मच नमक डाल रहा हूँ। ये सारी जो चीज़ें हैं इससे ही फ्लेवर बैलेंस होगा, मतलब नींबू से खट्टापन और प्रिजर्वेशन, चीनी से मीठापन और नमक से टेस्ट आएगा। तीनों को अच्छी तरह मिक्स कर कर फिर से पाँच मिनट तक पकाएंगे। अब दोस्तों ये पक चुका है, आप देख सकते हो हल्का सा गाढ़ा भी हो चुका है। इसमें अब पानी डालने की टाइम I है, तो मैं इसमें क्या कर रहा हूँ, ढाई कप पानी डाल रहा हूँ, जो होता है सवा छः सौ एम एल के आसपास, और ये रूम टेम्परेचर पानी है। आप चाहो तो गर्म पानी भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो दोस्तों ये बिल्कुल पानी पानी हो चुका है और बढ़िया कंसिस्टेंसी आ चुकी है इसमें। अब इसको आपको क्या करना है, एक अच्छा उबाल में लेकर आना है, तो इसमें थोड़ी टाइम लगेगी। आप हाई फ्लेम पर रख लीजिए और चलाते रहिए बीच बीच में जब तक इसमें एक उबाल ना आ जाए। आप चाहो तो गर्म पानी भी इस्तेमाल कर सकते हो, उससे जल्दी आ जाएगा उबाल।
तो बॉईल आने के बाद हम लोग इसमें क्या करेंगे, एक दो चीज़ें और डालेंगे, जैसे कि सोया सॉस। ये शेजवान चटनी है तो इसमें ज़्यादा नहीं डालनी पड़ेगी, आधा चम्मच ही काफ़ी है। उसी के साथ में हम लोग इसमें डाल देंगे शेजवान पेपरकॉर्न। दोस्तों ये हम लोग शेजवान चटनी बना रहे हैं तो ये तो ज़रूरी है। अगर आपको नहीं मिलती है तो आप काली मिर्च भी डाल सकते हो। एक वैरायटी सीचुआन पेपर की तेप्पल या फिर तिमुर भी होती है, अगर आपको वो मिलती है तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन मैं क्या कर रहा हूँ, काली मिर्च डाल रहा हूँ रेगुलर वाली। उसी के साथ में हम लोग इसमें क्या करेंगे, कॉर्नफ्लावर मिलाएंगे, क्योंकि ये अभी पानी जैसी है कि नहीं, तो टेक्सचर मिलाने के लिए और सॉस जैसा करने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर। इसको मैं है ना पाँच से छः बड़े चम्मच पानी मिला दूंगा ताकि एक पेस्ट बन जाए। उसके बाद हम लोग इसमें मिलाएंगे। पहले मैं एक बार अपनी सॉस को मिक्स कर लेता हूँ। अब आपको क्या करना है, एक हाथ से चटनी को चलानी है और दूसरे हाथ से कॉर्नफ्लावर मिलाना है। अगर आप ये स्टेप ऐसे नहीं करोगे तो आपकी जो शेजवान चटनी है ना उसमें गुठलियाँ बन जाएगी। तो दोस्तों अब आप देख सकते हो इंस्टेंटली इसका टेक्सचर बहुत अच्छा आ चुका है। अब ये पानी पानी जैसी नहीं दिख रही है, जगह जगह मिर्ची है, जगह जगह उसमें उबाल आ रहा है, अच्छा दिख रहा है। तो इसको दो तीन मिनट तक पकाएंगे ताकि कॉर्नफ्लावर का मतलब टेस्ट चला जाए। उसके बाद आप इसको एक प्लेट में निकाल कर इसका टेस्ट कर सकते हो। बहुत बार नमक चीनी कम बेसी हो जाती है, तो मैं अभी क्या कर रहा हूँ, टेस्ट करने के बाद पता चला है कि इसमें नमक थोड़ा सा कम है, उसी के साथ में नींबू सत भी थोड़ा सा कम है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, आधा चम्मच नमक डाल रहा हूँ और आधा चम्मच ही नींबू सत डाल रहा हूँ। मतलब आधा बड़ा चम्मच नमक और आधा छोटा चम्मच नींबू सत। इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे, दो तीन मिनट तक पकाएंगे और फिर हम लोग की घर में बनी हुई शेजवान चटनी तैयार हो जाएगी। ये जो चटनी है ना दोस्तों, ठंडे होने के बाद आप एक एयरटाइट कंटेनर में डाल सकते हो और फिर आप इसको स्टोर कर कर फ्रिज में तीन महीने तक आराम से खा सकते हो। ये आप कोई भी चीज़ के साथ सर्व करिए, मज़ा आ जाएगा बिल्कुल। तो दोस्तों ये तो हो गई खाने वाली चटनी रेगुलर। अब हम लोग बनाते हैं पकाने वाली चटनी, मतलब शेजवान सॉस बनाएंगे, जो कि hakka noodles, chowmein, fried rice, ये सब चीज़ों में डाला जाता है और ये रेगुलरली नहीं खाया जाता है ऐसे ही चम्मच के साथ, क्योंकि ये होती है ज़्यादा स्पाइसी और थोड़ी सी खट्टी भी होती है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, सिंपल रेसिपी है। आपको एक मिक्सी का जार लेना है और उसमें हम लोग डाल देंगे सबसे पहले लाल मिर्च उबली हुई। जैसे मैंने शुरू में कहा था सौ ग्राम लाल मिर्च है ये। अगर आप स्पाइसी वाली यूज़ कर रहे हो तो उसके बीज निकाल लीजिएगा। अब मैं इसमें डाल दूंगा लहसुन दोस्तों। तो इसमें लहसुन थोड़ा सा कम ही होता है, तो मैंने यहाँ पर तीन चौथाई कप लहसुन इस्तेमाल किया है, इसमें डाल दिया। आपको काटने की ज़रूरत नहीं है। उसी के साथ में मैं यहाँ पर धनिया के डंठल इस्तेमाल कर रहा हूँ। वो वाली रेसिपी में दो बड़े चम्मच थे, इसमें एक ही बड़ा चम्मच है। धनिया के डंठल की जगह अगर आपके पास सेलरी अवेलेबल हो तो सेलरी भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब मैं इसमें डाल रहा हूँ अदरक। अदरक बहुत कम डालना है दोस्तों, एक इंच के हिसाब से ही डालना है। अगर आप ज़्यादा डाल दोगे तो अच्छा नहीं लगेगा ये रेसिपी में। तो आप एक डेढ़ इंच के आसपास अदरक डाल सकते हो। अब आपको पता ही है कि लाल मिर्च गर्म है, मतलब टेम्परेचर में, तो मैं यहाँ पर आइस डाल रहा हूँ।
ढक्कन लगाकर इसका एक पेस्ट बना लेंगे। ये रेसिपी में आपको मिर्ची का बहुत ही महीन पेस्ट बनाना है, अगर ज़्यादा दरदरा रहेगा तो अच्छा नहीं लगेगा। तो ये ओके ओके मैंने इसका एक पेस्ट बना लिया है, बाद में देखेंगे भाई क्या किया जाता है इसका। मैंने एक कढ़ाई गरम कर ली है। अब ये गरम कढ़ाई में मैं तेल डाल दूंगा। सेम क्वांटिटी इस्तेमाल कर रहा हूँ, आधा कप, मतलब एक सौ बीस एम एल। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने ये जो तेल है, तेल गर्म होने से पहले ही इसमें लाल मिर्च का पेस्ट डाल दिया है। ये जो लाल मिर्च का पेस्ट है इसको आपको पकाना है हाई फ्लेम पर जब तक इसमें ये जो तेल है मिक्स ना हो जाए। दो तीन मिनट लगेगी, थोड़ा बहुत पका भी लीजिएगा। उसके बाद हम लोग इसमें डाल देंगे बाकी के इंग्रेडिएंट्स, जैसे कि सबसे पहले मैं इसमें डाल रहा हूँ एक बड़ा चम्मच सोया सॉस, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी है कि नहीं। उसी के साथ में मैंने यहाँ पर लिया है दो चम्मच नींबू सत, डबल क्वांटिटी है ना। चीनी भी डाल रहे हैं दोस्तों, एक बड़ा चम्मच ही डालेंगे, उसमें बहुत ज़्यादा थी। और नमक भी डालेंगे, नमक आपके टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हो आप। मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच डाला है, बाद में एडजस्ट कर लूँगा अगर कम बेसी हो तो। अब हम लोग क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे टमाटो केचप। चटनी में टमाटो केचप नहीं डाला जाता है, इसमें डालना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास टमाटो केचप अवेलेबल नहीं है तो आप टमाटो प्यूरी भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे दोस्तों, और फिर हम लोग इसमें डाल देंगे दालचीनी का पाउडर। अगर आपके पास दालचीनी का पाउडर घर में अवेलेबल नहीं है तो आप एक दालचीनी की डंडी डाल दीजिए एक इंच के आसपास की, शुरू में ही तेल में ही, और फिर उसको पकने दीजिए, लास्ट में निकाल लीजिएगा। दालचीनी का बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इस चटनी में, सॉरी सॉरी ये अपनी शेजवान सॉस में। तो दोस्तों मैक्सिमम सब चीज़ें डल चुकी है। अब आपको क्या करना है, इसको कंटिन्यू चलाते हुए पकाना है दो तीन मिनट के लिए। आप देखोगे धीरे धीरे ये जो है ना कोना छोड़ना स्टार्ट कर देगी, मतलब बोलते हैं ना कि leaving the sides of the pan, वो स्टेप हो जाएगा दोस्तों। तो ये होने के बाद हम लोग इसमें डाल देंगे पानी। पानी आपको शुरू में दो कप ही डालना है, मतलब पाँच सौ एम एल के आसपास पानी डालना है शुरू में। एक बार मिक्स कर लीजिए पाँच सौ एम एल पानी। उसके बाद हम लोग इसमें एक पाव पानी और डाल देंगे, मतलब टोटल में मैंने यहाँ पर इस्तेमाल करा है साढ़े सात सौ एम एल पानी, जो होता है लगभग तीन कप। पानी तो मैंने इसमें डाल दिया और अच्छी तरह मिक्स भी कर दिया दोस्तों, एकदम अच्छा दिख रहा है। लेकिन एक प्रॉब्लम आ चुकी है, आप ध्यान से देखेंगे तो ये थोड़ा सा दरदरा दिख रहा है। दरदरा नहीं दिखना चाहिए दोस्तों। तो हम लोग क्या करेंगे, एक हैंड ब्लेंडर इस्तेमाल करेंगे। आप इसको ठंडा करने के बाद मिक्सी में भी चला सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हैंड ब्लेंडर डालने के बाद मैं इसका एक पेस्ट बना लूँगा। ये हम सभी के पास बहुत बार अवेलेबल होता ही है, अगर अवेलेबल है तो यूज़ कर लीजिए, नहीं तो ठंडा करने के बाद मिक्सी में चला लीजिएगा।
अब दोस्तों ये अभी पानी जैसी है, इसको सॉस करना है तो हम लोग इसमें कॉर्नफ्लावर डालेंगे। मैंने यहाँ पर पाँच बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर इस्तेमाल करा है, मतलब ये कॉर्न स्टार्च है दोस्तों। इसमें मैं पानी डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लूँगा और फिर स्टेप वही है, एक हाथ से आपको सॉस को मिक्स करना है और फिर दूसरे हाथ से कॉर्नफ्लावर डालना है। धीरे धीरे आप देखोगे हम लोग की जो सॉस है ना उसका टेक्सचर बहुत ही थिक हो जाएगा और कंसिस्टेंसी भी बढ़िया दिखेगी। तो अब मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा एक प्लेट में निकाल कर इसका टेक्सचर देख लेता हूँ और टेस्ट भी कर लेता हूँ। टेस्ट करने के बाद लग रहा है दोस्तों कि इसमें है ना दालचीनी का फ्लेवर हल्का सा कम आ रहा है और नमक भी कम है, तो मैं दोनों थोड़ा थोड़ा डाल देता हूँ, दालचीनी भी नमक भी। मिक्स कर कर दो मिनट पका लूँगा और फिर ये रेडी हो जाएगी सर्व करने के लिए। सर्व मतलब रेसिपी में, मतलब अगर आप कोई चाउमीन स्प्रिंग रोल वगैरह बना रहे हो तो काम आएगी ना। तो दोस्तों हम लोग के घर में बनी हुई दोनों शेजवान चटनी और शेजवान सॉस रेडी है, आप भी ट्राई करिएगा। मेरी फेवरेट तो है भाई अपनी शेजवान चटनी, और वो क्यों है आपको पता ही होगा अगर आपने मेरा थाली का वीडियो देखा हो तो। तो दोस्तों ट्राई ज़रूर करिएगा ये रेसिपी को। मतलब आपने मेरे थाली के वीडियो में भी देखा ही था कि मैं ये शेजवान चटनी को रेगुलर खाता हूँ, और साथ ही में मेरे ये स्प्रिंग रोल की रेसिपी में भी देखा था कि कितनी वर्सेटाइल रेसिपी है ये। एक तरीके से ये चिली गार्लिक सॉस ही तो है, मतलब शेजवान सॉस ही तो है। तो ट्राई ज़रूर करिए, आप इसको बहुत सारी अलग अलग रेसिपीज़ में इस्तेमाल कर सकते हो। आप चाहे आपको चाउमीन बनाना हो, हक्का नूडल्स बनाना हो या फिर कुछ भी बनाना हो, स्पाइसी इंडियन, नॉर्थ इंडियन या फिर इंडो चाइनीज़, सब चीज़ में ये काम आएगी और आपको बहुत मज़ा आएगा। मिलता हूँ जल्दी एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए ये वीडियो को लाइक करिएगा अगर आपको अच्छा लगा, लव करिएगा ज़्यादा अच्छा लगा तो, नहीं अच्छा लगा तो डिसलाइक क्लिक करिएगा। उससे क्या होता है मेरे को पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा या फिर नहीं लगा। मिलता हूँ जल्दी, बाय बाय। अरे हाँ दोस्तों, अगर फेसबुक में देख रहे हो तो CookingShooking को लाइक और फॉलो ज़रूर करना।